आज सलाम आलेकों भाईयों यह अभी हम कंप्रेसर के कनेक्शन करने वाले हैं और जैसे कि हम आपको बताएंगे कि यह रनिंग स्टार्टिंग और कॉमन होती है रनिंग स्टार्टिंग जो है यह हमारे केपिसिटर से आएगी और कॉमन जो है हमारे कॉंटेक्टर से आएगा एक contactor लगाओ है 35 एमपेर का ठीक है तो यह हमारा fan के पिसिटर लगाओ है और यह देखें जैसे के color wise भी हमारे को देखना पड़ता है और वैसे भी देखना पड़ता है तो यह हमारी अभी आरिये starting और यह red जो है यह हमारी आरिये running ठीक है और अगर आपको वैसे पता नहीं ह या इस cover से या इसके साथ रबड आता है उससे भी हम चेक कर सकते हैं यह देखें इसके उपर यहां लिकावा है running, starting और common तो हम इसको ऐसे रखके आगे हम देख सकते हैं अभी जैसे के यहां हमारे पास white है और white हमारी जारी है starting में तो हम starting यह देखें उस side बे लगाएंगे इदर उसका वो है option यह देखें यह इसका point है एक मिन में जरा लगा दूँ पिर आपको बताता हूं यह लग गया starting ठीक है यह हमारी starting आ गई उसके बाद हमारा number है running का तो यह देखें इस पर running आर लिका हुए ठीक है एस starting है और running है तो यह हम starting जो है लगा दिया और running का बारी आगया तो running में हमारा red है तो red को हम इसके साथ लगाएंगे यह यहां से पकड़ा हमने और यह बेड़ गया running ठीक है उसके बाद बारी आ गई हमारे common की common हमारी यह black यह direct contactor में लगती है ठीक है ना जब तीन मिनट बाद indoor connection देता है contactor को तो contactor on होगा और common में लाइन आ जाएगी तो यह हमारा अगला point है common का ठीक है यह मैं आपको उसमें भी बता देता हैं cover में भी यह common का point आगया ठीक है इस तरीके से अगर हम इसको रखते हैं तो उस तरफ देखें इस तरफ आगया हमारे starting running और common ठीक है आप आए उस पीडाई करें रहत गया करैंग को राद रहते हैं जाड़े बता आगया है प्र魚 स Так какой के देखें म्रेश धेहमारे में का नेला हैा रहता है दो इस प्सक्ता рег horizonर अब्लिश्ल शेटेश्गल